नमश्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 नौबर 222 के आपके शंपूर राशी फल की बारे में शुरुआत करते हैं आज के बहुत अच्छे विचार्शी दोस्वों जीवन की हर शमश्या की भीतर एक उपहर छुपा होता है इसलिए जो शमश्या आए तो निराश मत होई उसका अंत आपकी उम्मीदों से शुन्दर हो शकता है जीवन में कुछ हो तो शेहन करना शीखना चाहिए क्योंकि हम में भी कुछ यसी कम्या है जिनें दुसरे शेहन करते हैं आप किशी को खुश करने का प्रितन ना करें बश एकी बात याद रखें मुझे भगवान को प्रेशन करना है और जब भगवान ही प्रेशन हो जाएंगे तो दुनिया वाले लोग तो वह वह करने के लिए बेठे ही हैं जिहा दोस्सों किशी का भी वरतमान देख कर उषका मजाग नहीं उड़ाना चाहिए क्योंकि शमय बदलता रहता है शमय के साथ करम भी बदलते रहते हैं और कर्म शी भागी बदलता रहता है शमय में इतनी ताकत होती है कि वह किशी की भी किश्मत कभी भी पलट देता है जिहां दोस्तों आज को पंचंग आज दिन रविवार बीश नॉमबर दोजरबाइश किर्शम पच्छ की काच्छ सित्थी शुबा के 10 बचकर 41 मिट रहेगा उसको प्रांती दूआ सित्थी परारम हो जाएंगी हस्त नाम का नचेत्र रातरी के प्रातर काल 12 बचकर 36 मिट रहेगा उसको प्रा के शमय की बात के अर्थात दिन के शुब समय की यह शुमे आप कोई भी शुब और महत्पुन कारियों को भूल शे भी ना करें तो दोस्तों यह शुमे रहेगा शाम के चार बचकर 15 मिनट शले कर शाम के पांच बचकर 36 मिनट तक और चन्रमाइज दिन कनय राशी पर शंचार करेंगे दिन के अभीजित महरत की बात के अर्थात शुब समय की तो यह शुमे रहेगा शुबा के 11 बचकर 50 मिनट शले कर तो पहर के 12 बचकर 34 मिनट तक आप यह शुब कारियों को कर शकते हैं तो आई दोस्तों से के शाद बात करते हैं जो गरहों के सिती है और जो चंद् करेंगे दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश ना करें और इने शुरू चलेकर अंत तक ध्यान से देखें तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों यह शुमे अधिकतर समय व्यक्तिकत कारियों को पूरा करने में वहितित होगा शाथी दोस्तों शुबलता मिलने से मानस भी यह में रहेगा जो कि आने वाले भाईश के लिए भागिशाली शाग्त होंगे वहीं दोस्तों यह शुमें आपके सावधानी को बात करें तो दोस्तों यह शुमें इस बात का ध्यान रखें कि परते गतिवदी में श्वेंग की कार्शमता पर विश्वास रखना बात के बात के बारे में बेवज़ाद चीन्ता करने की वज़शे हर बात में आपको यह शुमें ना जरा रही है यदि आप पस्तिती में बदलाव लाना चाहते हैं तो दोस्तों खूद के अंदर बदलाव लाना ज़र्यू होगा एक जिसी जीवन से लिए रखने के इसे दोस्तों आपके अंदर महांसिक शान्ती वा फिर उर्जा का संचार होगा आर्थिक दिर्ष्टी से यह समय बहुत यूत्तम रहने वाला है दोस्तों दिर्ष्टी होकर काम करने से आपकी यूजनाएं आवशी सफल होगी साथी दोस्तों यश्में दूसरों की बातों में ध्यान देने की अपक्षा अपनी कारशमता पर आत्मबल पर बिश्वास रखें और आगे बढ़ें दोस्तों किसी भी परकार की यात्रा करने के लिए यह जो समय है आपके लिए उत्तम नहीं होगे दोस्तों यश में नगी व्यक्ति से शमस्या हो सकती है शादी दोस्तों इनसे बचने की कोशिश करें इसको प्रांदोस्तों यश में परिवार के खिसी युवाव व्यक्ति की खास परगती होगी जिनकी वज़े से पूरे परिवार में शमधान प्राक्त होगा यश में आपके खर्चे हो सकते हैं लेकिन यह खर्च आपके मौज मस्तिपर होगा इसलिए दोस्तों यश में चिंटा करने क्या हो सकता नहीं होगी घर के बदलाव शमंदी विश्यों पर भी महत्पून चर्चा होगी दोस्तों दिन की कुछ शमय परिवारों के शाथ मर्रोजन वा फिर श्वात समंदी को तिदियों में वहित्त होगा इश्को परिवारों के शाथ बाद भाद होने की अशंका लग रही है दोस्तों यश्मे शावधानी और समयधारी शिये आपको काम लेना चाहिए आई यसी आप पर स्थिद्यों को अशाने शिये शमाल भी पाएंगे दोस्तों बहतर होगा कि दूसरों के जमलों में अपना हस्त पेक्षना करें। इसको प्रांदोस्तों यश्माई, आपके लिए उसे में होंगी। दोस्तों आपके एक्षास सकती बढ़ने की वज़ाशे काम में भी आपको यश्माई परगती और गती दोनों नजर आने वाली है दोस्तों आप अगेले ही काफी बातों का शमना यश्मिक कर पाएंगे जिनकी वज़से आपको मार्शिक धकान भी मैसुन हो सकती है लेकिन उन्हीं बातों को परगती की और बढ़ते हुए देखकर आपको शमधान भी पराब्द होगा इसको प्राण दोस्तों यश्मिय आ किसी किसी समय आप आलस की वज़से कुछ काम न देंदाज ना करें दोस्तों यश्मिय इनकी वज़से आपकी आर्थी रिस्तिधी पर भी अशर पड़ेगा और दोस्तों यश्मिय अपना आत्मिश्वास उपिर कार्शमता को मजूद बनाकर रखना आपके लिए मुश्कौन सकता है दोस्तों व्यक्तिक्र जीवन में आपको श्मधान प्राप्त हो सकता है लेकिन दोस्तों काम से जुड़ी प्रिशानियां भी यह में रहेंगी इसकि अगर आपके के समय करना आपको बढ़ सकता है चुब ब गूँए आपको हाचिल होंगे हलांकि दोस्तों कुछ वहाईपारी लोग अपने निजी कारियों के विज़े से कारी श्क्राइब पर अतना आदिक ध्यान नहीं देपाएंगे इसको ब्राद दोस्तों यह श्में आपके वह वविशाय के लिए श्में होंगे आपके केरेर के लिए जि इसको ब्रान दोस्तों यह श्मय आपके केरेट के लिए जसे महोंगे, दोस्तों यह श्मय ओवयषाइक अस्थलफर आपका दबड़बा बना रहेगा, करमचारियों के शाथ आपका उची ताल मेर रहने से कारी भी सुचारू रुप से होते जाएंगे, दोस्तों इसमय मार्क कुछ नई अनुम्द भी यश में प्राप्त होंगे और दोस्तों आर्थिकल इस्तिती में यश में सुधार होगा यश में साहईदारी श्रमधी कारियों में दहर और श्यम रखने की आवश्यक्ता होगी इसको परां दोस्तों यश में अगर आपकी लव लाइप के लिए में भी आपसे तालमेल बना रहेगा जिन से दोस्तों यश्में आपके लव लाइप के लिए समय होंगे घर में अधिक हस्त बेक्ट सता रोक्टो करना पारिवरेक शदस्यों को नाराज कर सकता है दोस्तों सब को अपने तरिकेश काम करने की शवतंता मिलना ज़री है इसको प दोस्तों यश्में आपके श्वास्त को लेकर बात करें तो दोस्तों जोड़ों वापिर मांच पेशियों का दर्द आपको परिशान कर सकता है दोस्तों वहया में आप यश्में आप यश्में जरूर निकाले यह आपके श्वास्त के लिए बैतर होंगे इसको प्रान दोस दिन चर्या को वविशित रखना आपके स्वास्त के लिए उचित होंगे इसको प्राद दोस्तों येश में आपके स्वास्त के लिए उचित होंगे दोस्तों येश में वर्तमान नाकार्थम वतारन से अपना बचाव करना आपके लिए अतिया आउश होगा शादी दोस्तों येश में आपका भागी शाली रहेंग रहेगा श्रभेद और भागी शाली अंक रहेगा आठ